Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर हम बात करें आज के सेशन की, तो आज का सेशन काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर हम बात करें आज के टॉपिक की, तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं logical venn diagram, यानी कि तार्किक वेन आरेख। तो जब हम लोगों ने टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया था तो आप लोगों ने देखा कि ऑलमोस्ट हर एक शिफ्ट में एटलीस्ट एक क्वेश्चन आपको logic, logical venn diagram से रिलेटेड आपको देखने को मिला था, यानी कि logical venn diagram पर बेस्ड आपको एटलीस्ट एक क्वेश्चन लगभग लगभग हर एक शिफ्ट में आपको देखने को मिल रहा था। तो कहीं ना कहीं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेहद इंपॉर्टेंट और खास टॉपिक होने वाला है। यहाँ पे हम चर्चा करेंगे थोड़ी बहुत सिलॉग्स के बारे में भी, क्योंकि सिलॉग्स और logical venn diagram को लेकर के थोड़ा सा आप लोगों को कंफ्यूजन होता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सिलॉग्स के लिए भी क्या करेंगे, वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे सिलॉग्स के क्वेश्चंस को हल करने के लिए। तो यहाँ पे हमें क्या होता है, हमें पूर्व ज्ञात तथ्यों यानी कि जो आपके कह सकते हो यूनिवर्सल ट्रूथ है, उन फैक्ट्स के बेसिस पे हमें रिलेशंस को क्या करना होता है, रिप्रेजेंट करना होता है बिटवीन डिफरेंट कमोडिटीज, यानी कि विभिन्न वस्तुओं के बीच में हमें क्या करना होता है, रिलेशन को दर्शाना होता है by using venn diagram. Syllogism में भी हम लोग क्या करेंगे, venn diagram का यूज करेंगे, लेकिन वहां पे जो भी आपको स्टेटमेंट में जानकारी दी गई है उसी को क्या मानना होता है, सत्य मानना होता है, भले ही वो आपके पूर्व ज्ञात तथ्यों पर आधारित हो अथवा ना हो, हमें क्या करना होता है, उसी को सत्य मान लेना होता है, उस पर हमें अपना दिमाग नहीं लगाना होता है। क्लियर? तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले logical venn diagram की, तो बेसिकली आपके तीन कमोडिटीज पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, और उन तीन कमोडिटीज पर बेस्ड क्वेश्चंस को हम लोग कितने प्रकार से क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सबसे पहले इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पे वेन आरेखों की कि कितने प्रकार के वेन आरेख से हम अलग अलग वस्तुओं के बीच में रिलेशन को क्या करते हैं, दर्शाते हैं, तो वन बाय वन इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे और फिर हर एक वेन आरेख के ऊपर हम लोग एग्जाम्पल्स की भी अलग से चर्चा करेंगे। जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें पहले प्रकार के वेन आरेख की, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं जब क्या होंगी, तीनों वस्तुएं एक दूसरे से पूर्णतः क्या होंगी, भिन्न होंगी, when all the three commodities are completely different from each other. तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे वस्तुओं के बीच बीच में रिलेशन को दिखाने के लिए। ठीक है, एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जैसे कि मैंने कहा घोड़ा, शेर और कुत्ता, हॉर्स, लायन एंड डॉग। तो यहाँ पे तीनों हालांकि जानवर है लेकिन तीनों का आपस में कोई भी संबंध नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का क्या करेंगे, यूज करेंगे। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, जब ऑल तीनों कमोडिटीज क्या होंगी, जब तीनों वस्तुएं क्या होंगी, आंशिक रूप से एक दूसरे से संबंधित होंगी, when all the three commodities are partially related with each other.
तो हम लोग क्या करेंगे, इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जैसे कि हमने कहा मेल डॉक्टर एंड क्रिकेटर, तो जो मेल है वो डॉक्टर भी हो सकता है, वो क्रिकेटर भी हो सकता है, जो डॉक्टर है वो क्रिकेटर भी हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार के हम लोग वेन आरेख का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। तो एग्जाम्पल्स की हम लोग चर्चा अलग से करेंगे, हर एक प्रकार के बनने वाले वेन आरेख के ऊपर हम लोग मल्टीपल एग्जाम्पल्स की चर्चा करेंगे, साथ ही साथ आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि कितने प्रकार के वेन आरेख का हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity one is partially related with commodity two and commodity three is completely different from these two, ठीक है। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तथा वस्तु तीन इन दोनों से पूर्णतया भिन्न हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें, when commodity one is completely related with commodity two and commodity two is partially related with commodity three and there is no relation between commodity one and commodity three। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु दो वस्तु तीन के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो, लेकिन वस्तु एक और वस्तु तीन के बीच में कोई भी संबंध ना हो, तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, टेंशन आपको नहीं लेना है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि अगर मैं यहाँ पे आपको सारे ही वेन आरेख बना करके एक बार अगर मैं आपसे एग्जांपल पूछना शुरू करूंगा तो सभी के आंसर अलग अलग आएंगे। ये आप इन जनरल आप मिस्टेक करते हैं एग्जाम में, कॉन्फिडेंस तो बहुत होता है लेकिन हम क्या करते हैं, गलती करते हैं। तो क्या गलतियां करते हैं, एग्जाम्पल्स को किस प्रकार से बनाना है उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity one and commodity two are completely related with commodity three but there is no relation between commodity one and commodity two, यह कह सकते हैं when commodity one and two are completely different from each other, ठीक है। जब वस्तु एक और दो वस्तु तीन के साथ में पूर्णतया संबंधित हो लेकिन वस्तु एक और दो के बीच में कोई भी संबंध ना हो। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity 1 and commodity 2 are partially related with each other and completely related with commodity 3। जब वस्तु एक और वस्तु दो आंशिक रूप से एक दूसरे से संबंधित हो तथा वस्तु तीन के साथ में पूर्णतः संबंधित हो तो हम लोग क्या करेंगे, इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity 1 is completely related with commodity 2 and commodity 3 is completely different from these two। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु तीन इन दोनों से पूर्णतया भिन्न हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे।
नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity one is partially related with commodity two and commodity three but there is no relation between commodity two and three। जब वस्तु एक वस्तु दो और तीन के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तथा वस्तु दो और तीन एक दूसरे से पूर्णतया भिन्न हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे। एग्जाम्पल के लिए अगर हम यहाँ पे बात करें, हालांकि एग्जाम्पल की हम लोग चर्चा करेंगे। यहाँ पे अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे हमने कहा डॉक्टर मेल एंड मदर, तो यहाँ पे जो मेल है वो कभी भी मदर नहीं होगा, जो मदर है वो कभी भी मेल नहीं होगी। मदर डॉक्टर हो सकती है, मेल भी डॉक्टर हो सकता है, ठीक है। तो वेरियस वेन आरेख के लिए हम लोग वेरियस एग्जांपल्स की चर्चा करेंगे। Next one, when commodity one is completely related with commodity two and commodity two is completely related with commodity three। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु दो वस्तु तीन के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, when commodity one is completely related with commodity two and commodity three is partially related with these two। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु तीन इन दोनों के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे। और अगर हम बात करें लास्ट वन की, when commodity one is partially related with commodity two and commodity three is completely related with these two। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तथा वस्तु तीन इन दोनों के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने पास 11 प्रकार के वेन आरेख हैं, ठीक है। इन्हीं 11 प्रकार के वेन आरेखों का हम लोग क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, यूज करेंगे रिलेशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए बिटवीन थ्री डिफरेंट कमोडिटीज, ठीक है। हम लोग तीन अलग अलग वस्तुओं के बीच में रिलेशन को शो करने के लिए इन 11 प्रकार के क्या करेंगे, वेन आरेखों का इस्तेमाल करेंगे। हर एक प्रकार के वेन आरेख से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे वेरियस एग्जाम्पल्स की भी चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए, तो पहले प्रकार के वेन आरेख की अगर हम बात करें तो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। जब क्या होंगी, तीनों वस्तुएं एक दूसरे से पूर्णतया भिन्न होंगी। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, लोटस, रोज एंड सनफ्लावर, यानी कि कमल, गुलाब और सूरजमुखी की अगर हम बात करें तो तीन के तीनों ही क्या है, फ्लावर्स हैं, लेकिन कंप्लीटली क्या है, डिफरेंट है, एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, इनका आपस में कोई भी संबंध नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो सीड, रूट एंड लीफ, तीन के तीनों ही क्या है, पौधे का क्या हम कह सकते हैं पार्ट होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें इनका आपस में कोई भी संबंध आपको देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि बीज, जड़ और पत्ती। अगर हिंदी की बात करें तो बीज, जड़ और पत्ती। नेक्स्ट वन आप देख सकते हैं गोट, जिराफ एंड टाइगर, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था क्या, लायन, हॉर्स और डॉग।
तो यहाँ पे बकरी, जिराफ और बाघ तीनों ही क्या है, अलग अलग जानवर हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें यहाँ पे, when the, all the three commodities are partially related with, uh, related to each other, जब तीनों वस्तुएं क्या होंगी, एक दूसरे से आंशिक रूप से संबंधित होंगी। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो गर्ल्स, एथलीट्स एंड स्टूडेंट्स, यानी कि अगर हम बात करें स्टूडेंट्स की तो ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट्स में गर्ल्स भी आपकी आएंगी। अगर हम बात करें एथलीट्स की तो गर्ल्स कैन बी एथलीट और student also can be athlete, ठीक है। लड़कियां, खिलाड़ी और विद्यार्थी, तो लड़कियां खिलाड़ी भी हो सकती हैं, लड़कियां विद्यार्थी भी हो सकती हैं, विद्यार्थी आपका खिलाड़ी भी हो सकता है, विद्यार्थी आपकी लड़कियां भी हो सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल की हम बात करें तो प्रोफेसर, क्रिकेटर एंड मेल, तो a male can be cricketer as well as professor. अगर हम बात करें प्रोफेसर की तो प्रोफेसर आपका क्रिकेटर भी हो सकता है, मेल भी हो सकता है, और जो क्रिकेटर है वो प्रोफेसर के साथ साथ मेल भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम यहाँ पे बात करें तो आपके पास एग्जांपल है म्यूजिशियन, सिंगर्स एंड वुमेन, इसी के ऊपर हम लोग चर्चा कर रहे थे। तो कई बार आपको इस प्रकार से भी एग्जांपल देखने को मिलेगा अलग अलग किताबों में, यानी कि म्यूजिशियन और अगर हम सिंगर्स की बात करें तो ऑल सिंगर्स जो होंगे वो आपके म्यूजिशियन के अंदर आपको देखने को मिलेंगे कई बार, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। हमें उन वेन आरेखों को चुनना है जो कि क्या करेंगे, बेस्ट वे में आपके रिलेशंस को रिप्रेजेंट करेंगे बिटवीन डिफरेंट कमोडिटीज, ठीक है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट वन अगर हम यहाँ पे बात करें, जब क्या होगा, when commodity one is partially related with commodity two, commodity second या कमोडिटी टू बोल सकते हैं, and commodity third is completely different from these two, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें एग्जाम्पल की तो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं वर्कर्स, मैन एंड ट्रक्स, यानी कि मेंस की अगर हम बात करें तो मेन भी क्या होते हैं आपके श्रमिक होते हैं, लेकिन ट्रक क्या है, श्रमिकों और मेंस से कंप्लीटली डिफरेंट है, इसका कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो doctor, female and table, female can be a doctor but table is completely different from these two. Next one book, writer and publisher, यानी कि क्या है, publisher can be a writer, writer can be a publisher, but book क्या हो जाएगी, कंप्लीटली डिफरेंट हो जाएगी। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे when commodity 1 is completely related with commodity 2 and commodity 2 is partially related with commodity 3, but there is no relation between, uh, commodity 1 and commodity 3, या आप बोल सकते हैं commodity 1 is completely different from commodity 3, ठीक है। इसके एग्जाम्पल की हम लोग यहाँ पे अगर बात करें तो फीमेल, चिल्ड्रन एंड मदर, यानी कि जितनी भी मदर होंगी, जितनी भी क्या होंगी, मदर होंगी, वो डेफिनेटली क्या होंगी, फीमेल होंगी। अगर हम बात करें चिल्ड्रन की तो बच्चे मेल भी होते हैं और फीमेल भी होते हैं, यानी कि कुछ बच्चे क्या होंगे, फीमेल की कैटेगरी में आएंगे, लेकिन कोई भी बच्चा क्या नहीं होगा, मदर नहीं होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एग्जांपल आपके सामने क्या है, नेक्स्ट एग्जांपल है आपके सामने wooden chair, furniture and plastic. तो अगर हम बात करें फर्नीचर की तो प्लास्टिक के भी आपके फर्नीचर्स होते हैं और वुडन चेयर जो है वो भी क्या है, फर्नीचर का पार्ट है, लेकिन कोई भी वुडन चेयर प्लास्टिक का प्लाट पार्ट नहीं होगा। जैसा कि यहाँ पे वुडन चेयर आपको पहले ही मेंशन कर दिया गया, लकड़ी की कुर्सी, यानी कि वहाँ पे प्लास्टिक का कोई भी योगदान नहीं है। यानी कि हम बात करें लकड़ी की कुर्सी और प्लास्टिक के बीच में कोई भी संबंध नहीं होगा। जबकि हम बात करें लकड़ी की कुर्सी क्या होगी, फर्नीचर का पार्ट होगी और प्लास्टिक के भी आपको फर्नीचर्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें टाइगर, एनिमल एंड हार्बीवोरस, तो टाइगर क्या है, एनिमल की कैटेगरी में आता है, लेकिन वो हार्बीवोरस नहीं है। टाइगर क्या होता है आपका, कार्निवोरस, यानी कि मांसाहारी आपका जानवर होता है। तो कुछ जानवर क्या होते हैं, अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये हो जाएगा आपका एनिमल, ये हो जाएगा आपका टाइगर और ये हो जाएगा आपका हार्बीवोरस यानी कि शाकाहारी। तो टाइगर एक जानवर है और टाइगर कैसा जानवर है, तो वो शाकाहारी नहीं, यानी कि शाकाहारी अलग होंगे और टाइगर अलग होगा। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या है, जब दोनों वस्तुएं तीसरे से पूर्णतः संबंधित हो लेकिन इनका आपस में कोई भी संबंध ना हो। ठीक है, यहाँ पे हम बात करेंगे इंडिया, मध्य प्रदेश एंड गोवा, यानी कि मध्य प्रदेश और गोवा क्या है, दोनों ही इंडिया का पार्ट है, लेकिन मध्य प्रदेश आपका एक अलग स्टेट है और गोवा क्या है, एक आपका अलग राज्य है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे हिंदी, इंग्लिश और लैंग्वेज की, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही क्या है, लैंग्वेजेस हैं, लेकिन इनका आपस में कोई भी रिलेशन नहीं होगा। हिंदी एक अलग लैंग्वेज है और इंग्लिश क्या है आपका एक अलग लैंग्वेज है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो वोवेल, कॉन्सोनेंट एंड अल्फाबेट। तो अगर हम बात करें जो वोवेल है वो कॉन्सोनेंट नहीं होगा, जो कॉन्सोनेंट है वो वोवेल नहीं होगा, लेकिन दोनों ही क्या है, अल्फाबेट के पार्ट हैं। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले एग्जाम्पल की। अगले एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं अगर हम यहाँ पे, तो आपको देखने को मिल रहा है मदर, सिस्टर एंड फीमेल। जो मदर है वो भी फीमेल होंगी, जो सिस्टर है वो भी फीमेल होंगी। कुछ सिस्टर्स क्या होंगी, मदर होंगी, यानी कि अगर इसकी हम बात करें ये हो गया मदर, ये हो गया सिस्टर और ये हो गया आपका फीमेल। तो कुछ मदर्स क्या होंगी, सिस्टर होंगी। अगर कोई एक सिंगल चाइल्ड है, ठीक है, सिंगल चाइल्ड है तो ऑब्वियस सी बात है अगर वो मदर बनती है तो वो किसी की सिस्टर नहीं होगी, यानी कि सिंगल चाइल्ड भी आपका मदर हो सकती है। या हम बात करें तो जो किसी की सिस्टर है वह भी मदर हो सकती है, लेकिन दोनों की दोनों क्या होंगे, डेफिनेटली फीमेल्स होंगी, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगले यहाँ पे एग्जाम्पल की, जैसे कि आपको दिया गया थीफ, किडनैपर एंड क्रिमिनल। तो अगर हम बात करें थीफ की और किडनैपर की तो ये दोनों डेफिनेटली क्या होंगे, क्रिमिनल तो होंगे, लेकिन थीफ क्या हो सकता है, किडनैपर भी हो सकता है, और किडनैपर क्या हो सकता है, थीफ भी हो सकता है। यानी कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि थीफ, किडनैपर और क्रिमिनल के रिलेशन को आपका बेहतर तरीके से ये वेन आरेख क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले एग्जाम्पल की। अगले एग्जाम्पल की अगर हम बात करें typist, graduates and human being. जो टाइपिस्ट है वो ग्रेजुएट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन दो के दोनों डेफिनेटली क्या होंगे, ह्यूमन बीइंग होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन अगर हम बात करें एग्जाम्पल की, तो पहला एग्जाम्पल आपके पास है जज, थीफ एंड क्रिमिनल। तो बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि जो जज है वो भी तो थीफ या फिर क्रिमिनल हो सकता है, है ना। तो ध्यान दीजिए कि अगर हम बात करें जज की, तो जज आपका कभी भी थीफ या फिर क्रिमिनल की कैटेगरी में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अगर एक बार वह थीफ या फिर क्रिमिनल हो गया तो फिर वह जज की कैटेगरी में नहीं रहने वाला है। यानी कि जब तक वह थीफ या क्रिमिनल नहीं है तभी तक वह क्या है, जज है, या कह सकते हैं जब तक वह जज है तब तक वह थीफ या क्रिमिनल फिर नहीं होगा, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें जितने भी थीफ होंगे, जितने भी चोर होंगे, वो क्या होंगे, क्रिमिनल की कैटेगरी में आएंगे, जबकि जज क्या होगा, कंप्लीटली डिफरेंट होगा इन दोनों से, ठीक है। एग्जाम में आपके पूछा गया प्रश्न है ये। अगले अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो table, furniture and book. Table क्या है, फर्नीचर का पार्ट है, लेकिन बुक इन दोनों से कंप्लीटली क्या है, अलग है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें ब्रिंजल, वेजिटेबल एंड मैंगो, तो ब्रिंजल क्या है आपका, यानी कि बैंगन क्या है आपका, सब्जी है, जबकि आपका मैंगो क्या हो जाएगा, इन दोनों से कंप्लीटली अलग हो जाएगा, क्योंकि मैंगो क्या है आपका, एक फ्रूट है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करें मैन, म्यूजिशियन एंड वुमेन, तो म्यूजिशियन क्या हो सकते हैं, मैन भी हो सकते हैं और वुमेन भी हो सकती हैं, लेकिन मैन अलग होगा और वुमेन क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी। नेक्स्ट एग्जांपल की बात करें तो पैसेंजर्स, ट्रेन एंड बसेस। तो पैसेंजर्स क्या होते हैं, कुछ पैसेंजर्स तो ट्रेन से सफर करते हैं, कुछ पैसेंजर्स आपके बस में सफर करते हैं, ठीक है, लेकिन ट्रेन अलग हो जाएगा और बस आपका क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो इस प्रकार के वेरियस एग्जाम्पल्स के साथ में अगर आप फैमिलियर हो गए तो कहीं ना कहीं आपके माइंड में एक सबसे पहली चीज तो एक बेसिक आइडिया जनरेट होगा कहीं ना कहीं कि हमें एग्जाम्पल्स को कैसे यहाँ पे पुट करके रिलेशन को एक बार चेक कर लेना है, जांच लेना है, ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना है। दूसरी चीज की आप वेरियस एग्जाम्पल्स के साथ में फैमिलियर होंगे तो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस को बनाने में और समझने में आपको क्या होगी, आसानी होगी।
बात कर लेते हैं हम यहाँ पे अगले एग्जाम्पल की। तो बोला गया फ्लावर्स, क्लोथ्स एंड वाइट, यानी कि अगर हम बात करें व्हाइट की तो व्हाइट आपके क्लोथ्स भी हो सकते हैं और फ्लावर्स भी हो सकते हैं, लेकिन जो क्लोथ है वो फ्लावर नहीं होगा, जो फ्लावर है वो क्लोथ नहीं होगा, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग अगले एग्जाम्पल की, वीक डे एंड ईयर। तो अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपका डे हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका वीक हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका ईयर हो जाएगा, ठीक है। बात कर लेते हैं next one, animal, mammals and elephant. Elephants की अगर हम बात करें तो एलिफेंट किसके कैटेगरी में आते हैं, एलिफेंट आपके मैमल की कैटेगरी में आते हैं। और अगर हम बात करें मैमल तो मैमल आपके एनिमल्स की कैटेगरी में आते हैं। हालांकि एनिमल्स को वेरियस क्या किया गया है कैटेगरी में आपके बांटा गया है, जैसे कि एम्फीबियंस होते हैं, आपके एव्स होते हैं, मैमल्स होते हैं, रेप्टाइल्स होते हैं, ठीक है। इस प्रकार से वेरियस कैटेगरी में बांटा गया है। तो इस पर बेस्ड भी आपको एग्जाम्पल्स और क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। रायपुर, छत्तीसगढ़ और इंडिया। रायपुर क्या है, छत्तीसगढ़ का पार्ट है, और छत्तीसगढ़ क्या है, इंडिया का पार्ट है। तो अगर हम बात करें रायपुर, छत्तीसगढ़ और इंडिया के रिलेशन को हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, तो इस प्रकार के वेन आरेख से हम लोग क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल की हम लोग बात कर लेते हैं, मेल्स, कजिन एंड नेफ्यू। इस प्रकार के बेसिकली देखा जाए तो आप एग्जाम्पल्स में कहीं ना कहीं गलती करते हैं जब आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं। यहाँ पे तो अभी आपके पास एक ही वेन आरेख है, तो यहाँ पे आप पुट करके आसानी से इसको समझ सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें नेफ्यू या फिर भतीजे की, तो भतीजा जो भी होगा, यानी कि नेफ्यू की बात करें, नेफ्यू जो भी होगा वो डेफिनेटली क्या होगा, मेल होगा। जबकि हम बात करें कजिन की, तो ब्लड रिलेशन में हम लोगों ने इसके ऊपर डिस्कशन भी किया था कि कजिन आपके क्या हो सकते हैं, मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि कुछ मेल भी कजिन हो जाएंगे, जो आपके कजिन है वो किसी के नेफ्यू भी हो सकते हैं, ठीक है। जो मेल होंगे वही वाले आपके क्या होंगे, नेफ्यू भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे, कजिन, मेल और भतीजे के रिलेशन को रिप्रेजेंट करेंगे दिए गए वेन आरेख की सहायता से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन बात करें तो शर्ट, कॉटन एंड क्लोथ्स। तो अगर हम बात करें शर्ट की, अगर हम बात करें शर्ट की और अगर हम बात करें क्लोथ की, तो जो शर्ट है वो किसका पार्ट है, क्लोथ का पार्ट है। अब क्लोथ आपके कॉटन के भी हो सकते हैं, शर्ट भी आपकी कॉटन की भी हो सकती है, यानी कि ये हो जाएगा आपका कॉटन, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एग्जांपल की, तो gold, metal and ornaments, gold, metal and ornaments. तो अगर हम बात करें गोल्ड की, तो गोल्ड क्या है आपका, मेटल है, और गोल्ड के क्या बनते हैं, ऑर्नामेंट्स भी बनते हैं। कुछ अलग मेटल्स के भी आपको ऑर्नामेंट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें गोल्ड, मेटल एंड ऑर्नामेंट्स को, तो हम लोग इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए अगर आप लोगों को डाउट हो रहा हो, देखिए कि जो ऑर्नामेंट्स है वो पूरा का पूरा मेटल का पार्ट क्यों नहीं है, तो ऑर्नामेंट्स अगर हम बात करें, जैसे कि ऑर्नामेंट्स अगर हम बात करें तो आपके डायमंड के भी बनते हैं, जबकि अगर हम बात करें डायमंड की तो डायमंड आपका मेटल का पार्ट नहीं होता है, डायमंड आपका होता है नॉन मेटल, ठीक है। तो इसलिए अगर हम बात करें जो बेस्ट आपका वेन आरेख बनेगा दिए गए वस्तुओं के बीच रिलेशन को दर्शाने के लिए, वो आपका बनेगा इस प्रकार से, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अ, अ, अगले एग्जाम्पल की। अगले एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो मदर, फीमेल एंड मैरिड, ठीक है। तो यानी कि अगर हम इसको मान लेते हैं मदर, ठीक है, तो मदर डेफिनेटली क्या होगी, फीमेल भी होगी और डेफिनेटली क्या होगी, मैरिड भी होगी। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे तो जो मदर है वो मैरिड में भी कंप्लीटली, जो भी अगर, अ, मदर है डेफिनेटली मैरिड का भी पार्ट होगी और फीमेल का भी पार्ट होगी। तो जो बेस्ट वे होगा रिलेशन को रिप्रेजेंट करने का वो इस वेन आरेख की सहायता से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अभी अगर मैं आपको इसी एग्जाम्पल को दिए गए ग्यारह वेन आरेखों में पूछता तो सभी के आंसर अलग-अलग आ रहे होते और काफी फनी फनी आंसर आ रहे होते, ठीक है। तो इसलिए बेहतर ये कि यहाँ पे हम हर एक प्रकार के वेन आरेख पे वेरियस एग्जाम्पल्स की चर्चा कर लें। अप्रोच क्या होना चाहिए क्वेश्चंस को हल करते समय उसके ऊपर हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन कर लें, ताकि क्वेश्चंस को बनाते समय इन केस अगर हम गलती कर भी रहे हैं तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, अलग-अलग जो भी आपके वस्तुओं या जो भी अगर बात करें रिलेशंस आपको एस्टेब्लिश करना है वहाँ पे आप पुट करके एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करें तो दिया है टीचर, एजुकेटेड एंड एम्प्लॉयड। तो जितने भी टीचर हैं डेफिनेटली वो क्या होंगे, एजुकेटेड तो होंगे ही होंगे, ऑब्वियस सी बात है, टीचर है तो एजुकेटेड होगा, और अगर टीचर है तो एम्प्लॉयड भी होगा। यानी कि ये हो जाएगा अगर टीचर तो सारे एजुकेटेड टीचर हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, और सारे एजुकेटेड एम्प्लॉयड हो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो टीचर है वो एजुकेटेड भी होगा और क्या होगा, एम्प्लॉयड भी होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस प्रकार के वेन आरेख से हम लोग टीचर, एम्प्लॉयड और, अ, एजुकेटेड के बीच के रिलेशन को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। बात कर लेते हैं लास्ट एग्जांपल की, इसके बाद हम लोग सीधे आ जाएंगे क्वेश्चंस पे जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो लायन, कार्निवोरस एंड एनिमल। तो अगर हम बात करें लायन की तो ये हो जाएगा आपका लायन। कार्निवोरस की हम बात करें यानी कि मांसाहारी, और ये हो जाएगा एनिमल। तो कुछ जानवर क्या होते हैं, मांसाहारी होते हैं, कुछ जानवर मांसाहारी नहीं होते हैं। लेकिन लॉयन क्या है, मांसाहारी भी है और साथ ही साथ क्या है, जानवर भी है। तो हम लोग इस प्रकार के वेन आरेख से रिप्रेजेंट करेंगे रिलेशन को किसके, लॉयन, कार्निवोरस एंड एनिमल के। चलिए ये अलग अलग कमोडिटीज़ के बीच में जो भी हम लोगों ने रिलेशंस को देखा, इंग्लिश में है, ये आपका हिंदी में है। इसके अलावा ये आपके ग्यारह वेन आरेख हैं जिसके ऊपर हम लोगों ने चर्चा करी, जिसके ऊपर हम लोगों ने एग्जाम्पल्स को भी डिस्कस किया। अब हम लोग बात करेंगे एग्जाम में पूछे गए वेरियस क्वेश्चंस की। चलिए, तो वेन आरेख में ना केवल आपको जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया उस पर बेस्ड क्वेश्चन, साथ ही साथ आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं, तो इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट लगता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग आ जाएंगे सीधे क्वेश्चंस पे। तो जैसा कि यहाँ पे भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन सबसे पहले हम लोग यहाँ पे प्रश्न को समझते हैं। प्रश्न की अगर हम बात करें तो बोला है in the given figure which of the following letters represents singers who are also dancers, actors as well as musicians. यानी कि दिए गए आंकड़ों में निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर उन गायकों को दर्शाता है जो नर्तक, अभिनेता और साथ ही साथ संगीतकार भी हैं। तो हमें किसको सबसे पहले यहाँ पे पिक करना है, तो हमें सबसे पहले पिक करना है गायकों को, यानी कि सिंगर्स को। ठीक है, हम लोग बात किसकी करेंगे, हम लोग बात करेंगे यहाँ पे सिंगर्स की, यानी कि गायकों की। तो गायक तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ क्या होना चाहिए, नर्तक यानी कि डांसर भी होना चाहिए, अभिनेता यानी कि एक्टर भी होना चाहिए और संगीतकार यानी कि म्यूजिशियन भी होना चाहिए। तो सब में जो कॉमन पार्ट होगा उसी के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके चार ही प्रकार के स्ट्रक्चर दिए गए हैं, अलग अलग आपको यहाँ पे डायग्राम्स देखने को मिल रहे हैं। ट्रायंगल मिल रहा है, स्क्वायर मिल रहा है, रेक्टेंगल मिल रहा है और सर्कल मिल रहा है। ट्रायंगल की बात करें तो एक्टर्स को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि ट्रायंगल का भी पार्ट होना चाहिए। अगर हम बात करें तो डांसर, आप स्क्वायर जो है वो डांसर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि डांसर का भी पार्ट होना चाहिए, यानी कि स्क्वायर का भी पार्ट होना चाहिए। रेक्टेंगल आपका क्या कर रहे हैं, रेक्टेंगल आपका सिंगर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि रेक्टेंगल का भी पार्ट हो एज वेल एज म्यूजिशियन यानी कि सर्कल का भी पार्ट हो। तो ऐसा आपको एक ही एलिमेंट कॉमन दिखाई दे रहा है और वो क्या है, जी, यानी कि आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अभी आप केवल एग्जाम्पल से देख रहे हैं और मैंने कहा ना कि इनमें से ज़्यादातर एग्जाम्पल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और अभी आप लोग यहाँ पे डेट के साथ भी देखेंगे कि एग्जाम में आपके पूछे गए प्रश्न किस प्रकार से आपको देखने को मिलते हैं और कितनी आसानी से आप उन क्वेश्चंस को बना पाते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है नर्तकों यानी कि डांसर्स। तो एक तो क्या होना चाहिए, डांसर होना चाहिए को दर्शाता है जो गायक के साथ ही साथ अभिनेता है, जो क्या है, डांसर है सिंगर है, एक्टर है, डांसर है, सिंगर है, एक्टर है, लेकिन संगीतकार नहीं है, बट म्यूजिशियन नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें म्यूजिशियन की, तो म्यूजिशियन आपका सर्कल है, यानी कि इतने हिस्से में आने वाला कोई भी एलिमेंट आपका आंसर नहीं बनेगा। इस हिस्से में आने वाला कोई भी एलिमेंट आपका आंसर हो ही नहीं सकता, यानी कि जी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, जे आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, और आई क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बचेगा आपका एक ही एलिमेंट ऑप्शन नंबर बी। तो आप इसको इस प्रकार से भी बना सकते थे, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, इस हिस्से को छोड़ दें तो बाकी तीनों में कॉमन होना चाहिए, तो बाकी तीनों में कॉमन आपको एक ही एलिमेंट दिखाई दे रहा था एफ, यानी कि इससे भी आप आंसर मार्क कर सकते थे। तो वेरियस तरीके हैं अपने पास क्वेश्चंस को सॉल्व करने के, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो बोला है दिए गए आंकड़े में निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर उन अभिनेताओं को दर्शाता है जो नर्तक भी हैं, यानी कि क्या होने चाहिए, एक्टर होने चाहिए और डांसर होने चाहिए, एक्टर होने चाहिए और डांसर होने चाहिए। बाकी की अगर हम बात करें तो बाकी के एलिमेंट वो हैं या फिर नहीं है, इससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है। और यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है, बहुत सारे बच्चों के आंसर अलग आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए तो बोला है अभिनेताओं को दर्शाता है जो नर्तक भी हैं, यानी कि पहली चीज तो क्या होना चाहिए, एक्टर होना चाहिए, दूसरी चीज क्या होना चाहिए, डांसर होना चाहिए, बाकी वो क्या है, इट डजेंट मैटर, ठीक है। चलिए तो अगर हम बात करें यहाँ पे एक्टर की और डांसर की, तो यानी कि एक्टर का पार्ट हो और डांसर का पार्ट हो, तो यानी कि यहाँ पे आपको चार एलिमेंट कॉमन देखने को मिल रहे हैं और ये चारों के चारों ही क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर हम एक वर्ड की बात करें, उन अभिनेताओं की बात करता है जो केवल, अगर यहाँ पे हम केवल शब्द जोड़ दें, जो केवल क्या है, नर्तक है, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात कर दें who actors represent actors who are only dancers, ठीक है, उन एक्टर्स की बात करेंगे जो केवल डांसर्स, अगर केवल शब्द जोड़ देता तो यहाँ पे आपका आंसर क्या बनता है, यहाँ पे आपका आंसर बनता एच, यहाँ पे आपका आंसर बनता एच, लेकिन ओनली शब्द नहीं है, यानी कि वो एक्टर होना चाहिए, डांसर होना चाहिए, उसके अलावा वो क्या क्या है, इट डजेंट मैटर, इससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें, मान लेते हैं कोई व्यक्ति है, वह मेल है, वह क्रिकेटर है, ठीक है, हमने कहा हमें उन व्यक्तियों की बात करनी है जो क्या है, मेल है और साथ ही साथ क्या है, क्रिकेटर है।
तो अगर बताओ यहाँ पे हम अगर एग्जाम्पल लें महेंद्र सिंह धोनी का, तो क्या महेंद्र सिंह धोनी इस कैटेगरी में नहीं आएंगे? बिल्कुल आएंगे। क्या विराट कोहली इस कैटेगरी में नहीं आएंगे? बिल्कुल आएंगे। क्यों? क्योंकि वो अलग एक प्रोफेशन से भी बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो रिलेशनशिप में भी, यानी कि अगर हम बात करें हस्बैंड है, फादर है, तो वो क्रिकेटर और मेल होना चाहिए। इसके अलावा वो क्या क्या है, इट डजेंट मैटर, ठीक है, जब तक कि वहां पे ओनली शब्द आपको दिखाई ना दे। तो उसी प्रकार अगर हम यहाँ पे बात करेंगे एक्टर भी होना चाहिए, डांसर भी होना चाहिए, इसके अलावा क्या क्या है इससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है। हमने यहाँ पे सी को क्यों नहीं पिक किया, क्योंकि सी क्या है यहाँ पे आपका एक्टर तो है लेकिन डांसर की कैटेगरी में नहीं है। बी को क्यों नहीं पिक किया, क्योंकि बी आपका डांसर तो है लेकिन एक्टर की कैटेगरी में नहीं है। तो आई होप कि आपको यहाँ पे सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। तो आंसर क्या मार्क करेंगे, एफ जी के और एच, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है उन अभिनेताओं को दर्शाता है जो केवल नर्तक है, उन अभिनेताओं को दर्शाता है जो केवल नर्तक है। तो यहाँ पे इस बार हम लोग आंसर क्या मार्क करेंगे, एच। क्लियर। चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एग्जाम्पल्स की, यानी कि सीधे आएंगे हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस बार यहाँ पे आपका क्या कर रहा है, in the given figure which set of letters represent teacher who are either entrepreneurs और फादर्स। ठीक है, यानी कि सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये हो गए आपके फादर और ये हो गए आपके एंटरप्रेन्योर्स। तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कौन सा समूह इन उन शिक्षकों को दर्शाता है जो या तो क्या है उद्यमी है, या तो पिता है, या तो फादर है और या तो एंटरप्रेन्योर है। और बात किसकी कर रहा है, टीचर्स की। बात किसकी कर रहा है, टीचर्स की। तो या तो शब्द आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे आपका अप्रोच क्या होना चाहिए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो टीचर होना चाहिए। अब टीचर के साथ साथ क्या हो, या तो आपको शब्द देखने को मिल रहा है, इट मीन्स कि हम बोथ की बात नहीं करेंगे, इट मीन्स कि हम बोथ की बात नहीं करेंगे। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आइदर और की। हम बात किसकी कर रहे हैं, आइदर और की बात कर रहे हैं, यानी कि हम यहाँ पे बोथ की बात नहीं करेंगे। पहली चीज। तो जो दोनों में कॉमन है, जो दोनों में कॉमन है वो आपका क्या हो गया, टी। तो टी की चर्चा हम लोग यहाँ पे नहीं करेंगे। एक तो हम लोग चर्चा करेंगे किसकी, यू की, और दूसरी हम लोग चर्चा करेंगे किसकी, एस की। तो या तो यू हो जाएगा या तो एस हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, यानी कि हम बात करेंगे किसकी, एस की, और हम बात करेंगे किसकी, यू की, लेकिन दोनों की हम लोग चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे आपको या तो शब्द दिखाई दे रहा है। और बहुत बार यानी कि हम बात कर सकते हैं मोस्ट प्रोबेबली आपको एग्जाम, एग्जाम में यानी कि क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये क्लियर यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा बट नॉट बोथ, ये आपको लिखा हुआ मिलेगा। हिंदी की बात करें तो लेकिन दोनों नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको कई बार लिखा हुआ भी मिलेगा एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो आपसे पूछा है कौन सा समूह उद्यमियों को दर्शाता है जो पिता या शिक्षक हैं लेकिन दोनों नहीं, जैसा कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल रहा है, ठीक है। तो सेम क्वेश्चन है, आपको दो अलग अलग लैंग्वेजेस में दे, देखने को मिल सकता है, अप्रोच दोनों में आपका क्या होगा, सेम होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इस बार भी आंसर क्या हो जाएगा आपका यू एंड एस, यानी कि हम बात करेंगे उन, अच्छा सॉरी, इस बार क्या दिया है, उद्यमियों को दर्शाता है। वहां पे पिछली बार हम लोगों ने बात करी थी शिक्षकों की, इस बार हम लोग बात करें किसकी, उद्यमियों की। उद्यमियों की बात करें तो इस रेक्टेंगल के एरिया में आएंगे, ठीक है। तो उन उद्यमियों की बात करेंगे जो क्या है, या तो पिता है या तो शिक्षक हैं। तो अगर हम बात करें यू क्या हो जाएगा आपका, शिक्षक हो जाएगा, और एस क्या हो जाएगा आपका, पिता हो जाएगा। लेकिन हम टी को यहाँ पे कंसीडर नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डब्लू क्या हो जाएगा, डब्लू आपका पिता भी यहाँ पे हो जाएगा। यानी कि इस बार आंसर क्या हो जाएगा आपका, यू एस, सॉरी अगर हम बात करें, हाँ बिल्कुल, अगर हम बात करें यहाँ पे आंसर की तो यहाँ पे ऑप्शन आपके गड़बड़ है, इसको थोड़ा सा आप लोग करेक्शन कर लीजिए यहीं से। देखिए फिर से हम बात कर रहे हैं उन एंटरप्रेन्योर्स की, उन उद्यमियों की हम बात कर रहे हैं, यानी कि सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस रेक्टेंगल वाले एरिया की। इस रेक्टेंगल वाले एरिया की हमें बात करनी है, हमें बात करनी है इस स्क्वायर वाले एरिया की, ठीक है। और अगर हम बात करें तो हमें बात करनी है किसकी, इस सर्कल वाले एरिया की। हमें बात करनी है इस सर्कल वाले एरिया की। लेकिन ध्यान दीजिए इनमें से हमें कौन सा वाला एरिया पिक नहीं करना, तो हमें ये वाला एरिया पिक नहीं करना है। इसके अलावा इन सब में जो भी कॉमन होगा हम उन एलिमेंट्स को क्या करेंगे, पिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आपको एक तो क्या कॉमन मिल रहा है, यू स्क्वायर और रेक्टेंगल में एक कॉमन क्या मिल रहा है आपको, एस, लेकिन हम बात करें यहाँ पे एस की, तो यहाँ पे एस आपका किसमें आ रहा है, एस आपका आ रहा है टीचर्स में और फादर्स में, जबकि हमें चाहिए क्या था, हमें चाहिए था एंटरप्रेन्योर, यानी कि एस इस बार यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। दूसरा हम बात करें तो हमें मिल रहा है डब्ल्यू, जो कि किसमें आ रहा है, एंटरप्रेन्योर में आ रहा है और फादर में आ रहा है, यानी कि एंटरप्रेन्योर क्या है, मस्ट है, ये एक आपका पार्ट होना ही चाहिए, ठीक है। अब एंटरप्रेन्योर के साथ साथ क्या हो सकता है, या तो टीचर हो सकता है, तो कौन सा एलिमेंट है आपका, यू है, और एंटरप्रेन्योर के साथ और क्या हो सकता है, तो आपका फादर हो सकता है, जो कि क्या आपका डब्ल्यू है। टी को हम लोग यहाँ पे कंसीडर नहीं करेंगे, तो इस बार आंसर क्या हो जाएगा, यू और डब्ल्यू, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, यू और डब्ल्यू। क्लियर। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ा सा आपका करेक्शन देखने को मिल रहा है। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो सीधे हम लोग आ जाते हैं एसएससी सीजीएल 2020 में पूछे गए प्रश्न पे, और यहाँ पे अगर हम बात करें, चार आपके पास यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। रिलेशन किसके बीच बताना है, तो महिलाएं, शोधकर्ता और अंतर्मुखी के बीच, यानी कि वुमेन रिसर्चर्स और इंट्रोवर्ट्स के बीच में हमें क्या दिखाना है, रिलेशन दिखाना है। तो women can be a researcher और a researcher can be introvert, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि तीनों ही क्या है, एक दूसरे से आप कह सकते हैं कि आंशिक रूप से संबंधित है, यानी कि women can be a researcher और a researcher can be introvert और a women can be introvert, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें म्यूजिशियन, फीमेल्स एंड डॉटर्स, तो यानी कि अगर हम बात करें डॉटर्स की, तो डॉटर्स क्या होंगी, डेफिनेटली फीमेल्स होंगी, यानी कि अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है और इस प्रकार के क्वेश्चन में कहीं ना कहीं आप गलतियां करते हैं, तो पहले आपको क्या करना है, अपना आंसर पिक करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, तो जैसा कि बोला गया है डॉटर्स एंड फीमेल्स, तो जो भी डॉटर्स होंगी वो डेफिनेटली क्या होंगी, फीमेल होंगी, यानी कि ये वाला पार्ट तो आपका एलिमिनेट यहीं से होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम बात करें डॉटर डेफिनेटली क्या होंगी, फीमेल होंगी। फिर आपका बोला है म्यूजिशियन, तो म्यूजिशियन आपका डॉटर भी हो सकती है और फीमेल भी हो सकती है, यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अच्छा, बाकी के ऑप्शंस को हम क्यों नहीं पिक करते, बहुत सारे बच्चों के मन में ये भी डाउट होगा, तो इसके ऊपर भी हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे अगर हम बात करें, मान लेते हैं ऑप्शन नंबर सी की, अगर इसकी हम बात करें तो अगर आप इसको क्या मानते हैं, डॉटर मान लेते हैं, फिर डॉटर को क्या मान लेते हैं, फीमेल मान लेते हैं, और इसको आप मान लेते हैं यदि म्यूजिशियन, ठीक है। तो आपके कहने का मतलब क्या है कि जितनी भी फीमेल्स हैं वो सभी के सभी क्या है, म्यूजिशियन है, और जितनी भी डॉटर्स हैं वो सभी के सभी क्या है, म्यूजिशियंस है। तो ऐसा होता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा, इसलिए हम इन ऑप्शंस को क्या करते हैं, एलिमिनेट करते हैं।
यहाँ पे बोला जा रहा है कि कोई भी डॉटर म्यूजिशियन नहीं हो सकती, यानी कि सभी के सभी डॉटर्स क्या है, फीमेल है, लेकिन कुछ फीमेल क्या है, म्यूजिशियन है, यानी कि कोई भी जो डॉटर है वो म्यूजिशियन हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो इसलिए हम इन ऑप्शंस को क्या करते हैं, एलिमिनेट करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि कोई दूसरा ऑप्शन क्यों एलिमिनेट हो रहा है तो वहां पे आप जो भी यहाँ पे रिलेशन के लिए आपको कमोडिटीज दी गई हैं या जो भी आपको रिलेशन के लिए यहाँ पे वस्तुओं के नाम दिए गए हैं, आप उनको यहाँ पे पुट करके देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, इस प्रकार से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि दिए गए किन विकल्पों में से जो डायग्राम आपका दिया गया है वो बेस्ट तरीके से रिप्रेजेंट करेगा। तो जैसे कि बोला गया है यमुना रिवर एंड कावेरी, तो अगर हम बात करें रिवर के अंदर कौन आ जाएंगे, यमुना भी आ जाएगी और कावेरी भी आ जाएगी। यमुना और कावेरी का आपस में कोई भी संबंध नहीं होगा, तो इस प्रकार से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे किसको, यमुना नदी, यमुना रिवर और कावेरी की अगर हम बात करें तो इस प्रकार से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे। नेक्स्ट एग्जांपल दिया गया है गर्ल्स इंटेलिजेंट और बॉयज, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका, इंटेलिजेंट हो जाएगा। कुछ बॉयज इंटेलिजेंट होते हैं और कुछ गर्ल्स क्या होती हैं, इंटेलिजेंट होती हैं, लेकिन कोई भी गर्ल आपका बॉय नहीं होगा, कोई भी बॉय आपका गर्ल नहीं होगा, जो कि आपको यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। जबकि हम बात करें सी की तो दिया है वेजिटेरियन वुमेन एंड सिस्टर, तो जितनी भी सिस्टर होंगी वो डेफिनेटली क्या होंगी, वुमेन होंगी या फीमेल होंगी। फिर दिया है वेजिटेरियन, तो कुछ सिस्टर वेजिटेरियन होंगी, कुछ वीमेन क्या होंगी, वेजिटेरियन होंगी। नेक्स्ट वन दिया गया स्टेशनरी पेंसिल एंड स्टेपलर, तो यानी कि स्टेशनरी के अंदर हम बात करें तो क्या आ जाएगा, पेंसिल भी आ जाएगा और स्टेपलर भी आ जाएगा। तो ये अलग अलग आपको यहाँ पे कमोडिटीज के बीच में रिलेशन समझना है पहले तो, और उसके बाद डिसाइड करना है कि कौन सी वाली कमोडिटी के लिए ये क्या होगा, आ, आपका वेन आरेख होगा, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से भी आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो बोला जा रहा है धनिया, मसाले और दालचीनी। यानी कि अगर हम धनिया की बात करें तो यहाँ पे आप इंग्लिश में भी समझ सकते हैं, और ये एग्जाम की लैंग्वेज है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन की लैंग्वेज है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे आपको क्लियरली लिखा हुआ दिखाई दे रहा है कोरिएंडर सीड्स, तो बिल्कुल कसम नहीं खा लेना है कि अगर हम हिंदी में क्वेश्चन को बना रहे हैं तो इंग्लिश की तरफ देखेंगे नहीं, इंग्लिश में बना रहे हैं तो हिंदी की तरफ देखेंगे नहीं। कई बार यहाँ पे आपको कंफ्यूजन होता है, तो आपको क्या करना है, दूसरे लैंग्वेज में लिखे गए शब्द से थोड़ा सा क्लेरिफाई कर लेना है कि एक्चुअल में एग्जामिनर पूछना क्या चाह रहा है। तो यानी कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कोरिएंडर सीड्स की, जो सूखी धनिया आपके मसाले के तौर पे यूज होती है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो जो आपका कोरिएंडर सीड होगा वो क्या हो जाएगा, मसाले का पार्ट हो जाएगा, और दालचीनी भी क्या हो जाएगा, मसाले का पार्ट हो जाएगा, लेकिन इनका आपस में कोई भी संबंध नहीं होगा।
बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो क्रिकेटर्स, एथलीट और फुटबॉलर, यानी कि यहाँ पे हम बात करें तो आपका option number C correct answer हो जाएगा। पार्शली रिलेटेड है, यानी कि क्रिकेटर आपका फुटबॉल भी खेल सकता है, ऑब्वियस सी बात है फुटबॉलर जो है वो आपका क्रिकेट भी खेल सकता है एज वेल एज एथलीट भी हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, वरुण ग्रह और चंद्रमा, यानी कि एग्जाम की अगर हम बात करें तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ठीक है, और इस प्रकार के प्रश्नों में आपको कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होता है। तो इसके बारे में हम अगर बात करें तो बोला गया है वरुण। सबसे पहले तो वरुण क्या है आपका, एक ग्रह है, तो ग्रह के अंदर क्या आ जाएगा, वरुण आ जाएगा। जबकि हम बात करें चंद्रमा की तो चंद्रमा आपका क्या है, एक सैटेलाइट है, यानी कि उपग्रह है। तो आपका जो चंद्रमा है वो ना तो ग्रह का पार्ट होगा ना तो वरुण का पार्ट होगा, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था आपका प्लेनेट, अर्थ और मून, ठीक है, तो उसके लिए भी आपका स्ट्रक्चर यही बनेगा, उसके लिए भी आपका स्ट्रक्चर क्या बनेगा, ए बनेगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा चित्र पुरुष, बच्चे और पिता के बीच सबसे अच्छे संबंध को दर्शाता है? तो जितने भी पिता होंगे वो डेफिनेटली क्या होंगे, जितने भी पिता होंगे वो डेफिनेटली क्या होंगे, मेल होंगे, और कुछ चिल्ड्रन क्या होंगे, मेल भी हो जाएंगे, लेकिन कोई भी चिल्ड्रन आपका फादर नहीं होगा। तो ये आपका बेस्ट रिप्रेजेंट करेगा फादर, मेल और चिल्ड्रन के रिलेशन को। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन बात करें तो doctor, female and father, doctor, female and father. तो देखिए ये हो जाएगा आपका डॉक्टर, ये हो जाएगा आपका फादर और ये हो जाएगी आपकी फीमेल। यानी कि कुछ फीमेल भी डॉक्टर हो सकती हैं, कुछ फादर भी डॉक्टर हो सकते हैं, लेकिन कोई भी फीमेल फादर नहीं होगी, कोई भी फादर फीमेल नहीं होगा। अगला क्वेश्चन, सरीसृप, मेंढक और जंतु। तो अगर हम बात करें रेप्टाइल, फ्रॉग एंड एनिमल, तो अगर हम बात करें फ्रॉग की तो फ्रॉग आपका रेप्टाइल की कैटेगरी में नहीं आता, फ्रॉग आपका आता है एम्फीबियन की कैटेगरी में, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो रेप्टाइल है वो एनिमल की कैटेगरी में तो आएगा, यानी कि एनिमल की कैटेगरी में जो भी फ्रॉग है वो भी क्या है, एनिमल है, लेकिन जो रेप्टाइल है मेरे हिसाब से यहाँ पे कोई भी आपका जो वेन आरेख है वो बेहतर तरीके से, लेकिन चलिए देखते हैं। अगर हम बात करें फ्रॉग की तो फ्रॉग एनिमल का तो पार्ट होगा ही होगा, डेफिनेटली होगा, और कुछ एनिमल क्या होते हैं, रेप्टाइल होते हैं, ओके ठीक है, यानी कि हम करेक्ट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यानी कि रेप्टाइल भी क्या होगा, एनिमल के अंदर आएगा, और फ्रॉग भी क्या होगा, एनिमल के अंदर आएगा। लेकिन अगर हम बात करें फ्रॉग की तो फ्रॉग आपका क्या होता है, एम्फीबियन होता है, यानी कि उसका रेप्टाइल से कोई भी संबंध नहीं होगा। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो बोला है पर्वत, पृथ्वी और वन के बीच संबंध को दर्शाता है। तो सबसे पहली बात अगर हम बात करें तो पृथ्वी पर ही क्या होंगे, पर्वत भी होंगे और वन भी होंगे, यानी कि बहुत सारे बच्चे इसको भी आंसर मार्क कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन की तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्यों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी? क्योंकि कई बार आपके जंगलों के अंदर भी क्या देखने को मिलते हैं, पर्वत देखने को मिलते हैं, और कई बार आपको पर्वतों पे यानी कि पहाड़ों पे क्या देखने को मिलते हैं, जंगल देखने को मिलते हैं। तो दोनों अर्थ का तो पार्ट होंगे ही होंगे, साथ ही साथ पर्वतों पे जंगल भी देखने को मिल सकता है और जंगलों में आपको पर्वत भी देखने को मिल सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे आपको बताना है किसके किसके बीच, सन, प्लैनेट और अर्थ के बीच आपको रिलेशन को बताना है। यानी कि सूर्य, ग्रह और पृथ्वी की अगर हम बात करें तो सन आपका ग्रह नहीं है, यानी कि सन की बात करें तो सन क्या है आपका, स्टार है। तो यानी कि सूर्य क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। जबकि हम बात करें अर्थ और प्लेनेट की तो इसको अभी थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया था, ये हो जाएगा प्लेनेट, ये हो जाएगा अर्थ और ये हो जाएगा आपका सन। सन क्या है, स्टार है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको बताना है, सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं जो त्रिभुज है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, वो प्लेयर्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, फिर अगर हम बात करें षटभुज की तो षटभुज किसको रिप्रेजेंट करता है, भारतीयों को, यानी कि ये क्या है, इंडियंस है। ठीक है, और अगर हम बात करें रेक्टेंगल की तो आयत किसको रिप्रेजेंट करता है, बॉयज को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि लड़कों को रिप्रेजेंट करता है, या कह सकते हैं मेल्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, बॉयज, बॉयज ही लिखा हुआ है तो बॉयज ही लिख देते हैं। चलिए, तो अगर हम बात करें पूछे गए प्रश्न की तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कितने भारतीय खिलाड़ी हैं लेकिन लड़के नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे इंडियंस की तो कितने ऐसे भारतीय हैं जो कि क्या है, खिलाड़ी हैं लेकिन इंडियंस नहीं है। तो इन दोनों में यानी कि ट्रायंगल का पार्ट होना चाहिए और इस षटभुज का पार्ट होना चाहिए।
लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे तो रेक्टेंगल का पार्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा आपको एक ही नंबर यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है जो कि क्या है, टेन है। तो यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका टेन, ठीक है। यानी कि किसका किसका पार्ट हो, ट्रायंगल का पार्ट हो, हेक्सागोन का पार्ट हो, लेकिन इस रेक्टेंगल का पार्ट ना हो, तो ऐसा आपको एक ही नंबर दिखाई दे रहा है क्या, टेन। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे कौन सा वाला डायग्राम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे वर्ग यानी कि हम बात करें स्क्वायर की, तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, स्क्वायर आपका रिप्रेजेंट कर रहा है चिकित्सकों को यानी कि डॉक्टर्स को। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका बोला गया है पेंटागन, यानी कि पेंटागन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो पेंटागन आपका रिप्रेजेंट कर रहा है वुमेन्स को। और अगर हम बात करें सर्कल की, तो सर्कल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, स्क्वायर हो गया, पेंटागन हो गया, सर्कल आपका रिप्रेजेंट कर रहा है ब्लड डोनर्स को, ठीक है। पूछा क्या है, कितनी महिला चिकित्सक रक्तदाता है, यानी कि तीनों में क्या होना चाहिए, कॉमन एलिमेंट होना चाहिए। तो तीनों में आपको कॉमन एलिमेंट एक ही नंबर दिखाई दे रहा है, कौन सा वाला, फिफ्टी। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ सबसे पहले अगर हम बात करें वृत्त की, तो वृत्त किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रामीण जनों को यानी कि विलेजर्स को। फिर उसके बाद अगर हम बात करें विलेजर्स एंड रूरल, इन दोनों में थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्शन है, चेक कर लेंगे। हम हिंदी वाले को अभी करेक्ट मान करके इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, ठीक है। हिंदी वाले को करेक्ट मान के हम लोग इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे दिए गए आरेख में वृत्त किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रामीण जनों को। फिर अगर हम बात करें त्रिभुज किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, व्यवसायियों को, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ पे रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है आपका, स्नातक यानी कि ग्रेजुएट्स को।
चलिए, पूछा किसके लिए गया है? उन ग्रामीण व्यवसायियों को, ठीक है, उन ग्रामीण व्यवसायियों की संख्या कितनी है जो स्नातक नहीं है, यानी कि रेक्टेंगल का पार्ट तो होना ही नहीं चाहिए, बाकी दोनों में क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। तो ऐसा आपको एक ही नंबर दिखाई दे रहा है क्या, एट, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो ये सिर्फ एक समझाने का तरीका था कि आपको क्या करना है, इस प्रकार से क्लैरिफाई कर लेना है, आराम से इत्मीनान से चीज़ों को बिल्कुल अलग अलग कैटेगरी में बांट लेना है, लिख लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आंसर करना है इत्मीनान से। कब तक? जब तक कि आपकी प्रॉपर नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं हो जाती। ठीक है, जब एक बार आपकी नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप क्वेश्चंस को क्या करेंगे, देख करके आसानी से बनाएंगे और वहां पे आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ती हुई नजर आएगी। यानी कि अगर आप ऐसे डायरेक्ट ही क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो कई बार आपके गलत होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, यानी कि गलत होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और हम नहीं चाहते कि आप एग्जाम में किसी भी प्रकार का कोई रिस्क उठाएं। इत्मीनान से आपके पास टाइम है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं, प्रैक्टिस शीट भी आपको प्रोवाइड कराई जा रही है, प्रीवियस ईयर पेपर भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया, तो यानी कि आपके पास सफिशिएंट कंटेंट है प्रैक्टिस करने के लिए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करके फिर क्या करना है, डायरेक्ट क्वेश्चंस को बनाने की प्रैक्टिस करनी है और वहां पे आपको कहीं ना कहीं अपनी एक्यूरेसी के ऊपर काम करना है, एक्यूरेसी के ऊपर मेहनत करनी है। इससे आपकी स्पीड भी डेवलप होगी, एक्यूरेसी भी डेवलप होगी और कहीं ना कहीं क्वेश्चन को आप आसानी से बना पाएंगे और अपना जो एक एम है, यानी कि एक जो अपने लिए सीट सुनिश्चित करना, वो भी आप करते हुए नजर आएंगे। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगर हम यहाँ पे बात करें अगले पूछे गए प्रश्न की, तो यहाँ पे है वृत्त आपका किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रेजुएट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पे त्रिभुज की तो नियोज, नियोजित व्यक्तियों को यानी कि एम्प्लॉयड पर्सन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। और रेक्टेंगल की अगर हम बात करें तो ग्रामीण जनों को, यानी कि चलो ये हो गया आपका ग्रामीण जन। ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात करें पूछे गए प्रश्न की तो बोला है ग्रामीण अनियोजित यानी कि एम्प्लॉयड नहीं होने चाहिए, यानी कि ट्रायंगल का पार्ट नहीं होने चाहिए, स्नातकों की संख्या कितनी है। तो बाकी दोनों में तो कॉमन हो लेकिन ट्रायंगल का पार्ट नहीं होना चाहिए, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ट्रायंगल का पार्ट ना हो यानी कि हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यानी कि यहाँ पे बोला है ग्रामीण होने चाहिए, रेक्टेंगल का पार्ट होना चाहिए, अनियोजित यानी कि एम्प्लॉयड नहीं हो तो ट्रायंगल का पार्ट नहीं होना चाहिए, साथ ही साथ क्या हो, स्नातक हो यानी कि सर्कल का पार्ट होना चाहिए। तो दोनों में आपको एक ही नंबर कॉमन दिखाई दे रहा था जो कि क्या था, एट। क्लियर। चलिए अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो भतीजी, महिला और कजिन। तो जो भतीजी है वो डेफिनेटली क्या होगी, महिला होगी, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस पर हम लोगों ने क्वेश्चन डिस्कस भी किया था, क्या था, मेल था, नेफ्यू था और कजिन के रिलेशन को भी हम लोग इस प्रकार से क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे।
नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन की बात करें, सेलेक्ट, ठीक है, यहाँ पे select the set of classes the relationship among which is best illustrated by the following venn diagram. ठीक है, अगर हम बात करें आउल्स की, मैमल्स की, रेप्टाइल्स की, ठीक है, तो पहली चीज तो ये समझिए कि आउल्स को हम लोग किसकी कैटेगरी में रखते हैं, तो आउल्स को हम लोग मैमल कंसीडर करते हैं। ठीक है, आउल्स को हम लोग क्या कंसीडर करते हैं, मैमल कंसीडर करते हैं। यानी कि आउल्स में क्या होता है, रीढ़ होता है, लंग्स से ब्रीथ करते हैं, और भी प्रॉपर्टीज आप देखेंगे तो आउल्स में पाई जाती हैं, जिसके कारण हम लोग आउल्स को क्या कंसीडर करते हैं, मैमल कंसीडर करते हैं। यानी कि अगर हम बात करें, ये तो होगा नहीं, क्योंकि पहली चीज तो मैमल और रेप्टाइल एक दूसरे से कंप्लीटली क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। मदर इंजीनियर वुमेन, तो जितनी भी वुमेन होंगी वो जितनी भी मदर होंगी वो डेफिनेटली वुमेन का पार्ट होंगी, तो ऑप्शन नंबर बी भी आपका यहाँ पे होगा नहीं, यानी कि ये वाला एलिमिनेट, ये वाला एलिमिनेट। फिर बोला है स्टेशनरी पेन एंड पेंसिल, तो ये वाला भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पेन और पेंसिल दोनों ही स्टेशनरी का पार्ट है, लेकिन आपस में इनमें कोई भी रिलेशन नहीं होगा। बचता है अपने पास एक ही ऑप्शन, बिना इसको चेक करे बिना जांचे आप आंसर मार्क कर सकते थे। क्या है, डॉक्टर है, फादर से और ब्रदर से। ये अगर हम ब्रदर मान लेते हैं, फादर मान लेते हैं, डॉक्टर मान लेते हैं, तो डॉक्टर किसी का भाई भी हो सकता है, डॉक्टर पिता भी हो सकता है, जो भाई है वो डॉक्टर भी हो सकता है, पिता भी हो सकता है, जो पिता है वो भाई भी हो सकता है किसी का, और डॉक्टर भी हो सकता है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। भाई, परिवार और बहन। भाई, परिवार और बहन, तो भाई बहन क्या होते हैं, परिवार के सदस्य होते हैं। भाई अलग होगा, बहन अलग होगी। जो भाई है वो बहन नहीं होगा, जो बहन है वो भाई नहीं होगा। ठीक है, चलो इजी सा क्वेश्चन था। राजा, रानियां और माताएं, तो जो रानियां हैं वो माताएं हो सकती हैं, ठीक है, लेकिन जो राजा है ना तो वो माता होगा ना तो वो रानियां होगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, option number B. Next one, next one की अगर हम बात करें तो पहले से यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है क्वेश्चन में। सीधे सीधे हम लोग आ जाते हैं पूछे गए प्रश्न में। तो पूछे गए प्रश्न में आपको यहाँ पे क्या क्या पूछा जा रहा है, how many school teachers are either graduates और married persons but not both. इसके बारे में मैंने चर्चा करी थी और यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं एग्जाम में आपके पूछा गया क्वेश्चन है। ये हो गई आपकी लैंग्वेज, इसके ऊपर हम लोगों ने चर्चा किया था। ठीक है, तो यहाँ पे हमें बताना है कितने स्कूल शिक्षक, स्कूल शिक्षक की बात करें तो रेक्टेंगल या तो विवाहित है या तो ग्रेजुएट है, ठीक है, यानी कि या तो सर्कल का पार्ट है या तो ट्रायंगल का पार्ट है, लेकिन दोनों का पार्ट नहीं है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे ट्रायंगल के पार्ट और रेक्टेंगल में एक तो सेवन आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, और अगर हम बात करें यहाँ पे सर्कल और रेक्टेंगल में आपको 15 कॉमन दिखाई दे रहा है, तो 15 प्लस सात की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, 22 हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की।
जो कि आज के सेशन का आपका क्या है, लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा चित्र प्रोफेसर, वैज्ञानिक और शोधकर्ता के बीच सबसे अच्छे संबंध को दर्शाता है? प्रोफेसर, वैज्ञानिक और शोधकर्ता, यानी कि यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, ऑप्शन नंबर ए की। ठीक है, हम बात करेंगे किसकी, ऑप्शन नंबर ए की। यानी कि प्रोफेसर आपका वैज्ञानिक भी हो सकता है, शोधकर्ता भी हो सकता है, शोधकर्ता जो है वो आपका वैज्ञानिक भी हो सकता है और प्रोफेसर भी हो सकता है। ठीक है, चलिए, तो ये था आपका आज का सेशन, यानी कि हम बात कर रहे थे किसकी, logical venn diagram की। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे syllogism यानी कि न्याय निगमन। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, यानी कि जो आपको प्रीवियस ईयर पेपर आपके टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड कराया गया है उन पेपर से आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड कराई जा चुकी है, तो आपको प्रैक्टिस शीट से भी क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। साथ ही साथ मैंने जैसा कि प्रीवियस लेक्चर में भी आप लोगों को समझाया और इस बार फिर से मैं समझा रहा हूँ कि अननेसेसरी डिस्कशंस में मत पड़िए। ग्रुप आपकी सुविधा के लिए बनाया गया है, आप उसको कहीं ना कहीं एक अपने लिए ही असुविधाजनक माध्यम उसको बनाते चले जा रहे हैं। यानी कि अगर आप उसको नोटिफिकेशन ऑन करके रखते हैं तो अननेसेसरी नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे, आपके जो जेन्युइन क्वेश्चंस हैं उस चैटिंग में कहीं ना कहीं खो जाते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आपको आवश्यकता लगती है, किसी प्रश्न में डाउट आता है, तो आप उन्हीं प्रश्नों को डिस्कस करें। आपको आता है किसी प्रश्न का उत्तर, तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि हमें बीच में कई बार इंटरप्शन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका जो भी डाउट होगा उसके उत्तर आपको वहाँ पे जो भी हमारे मेंबर्स हैं वो आपको प्रश्नों के उत्तर ऑलरेडी दे देंगे। ठीक है, आवश्यक लगता है तो हम बीच में कोशिश करेंगे कि हम भी आपके प्रश्नों का उत्तर दें, हम भी पार्टिसिपेट करें। तो आपकी सुविधा के लिए जो भी यहाँ पे माध्यम बनाया गया उसको आप सुविधाजनक तरीके से क्या करिए, इस्तेमाल करिए। और जो आपका मेन मोटिव है सिलेक्शन लेना, आप उस पर क्या करिए, फोकस्ड होकर के बिल्कुल ईमानदारी और मेहनत से काम करिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। Thank you.